Hello everyone, welcome once again in my YouTube channel in AK career academy. तो देखिए, अभी हम लोग क्लास टेन के फिजिक्स को पढ़ रहे हैं, जिसमें आपको तीसरा चैप्टर पढ़ाया जा रहा है, मानव नेत्र यानी ह्यूमन आई। और इसमें हमें आ, हम वायुमंडलीय अपवर्तन के बारे में भी पढ़ें, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण के बारे में भी पढ़ें, और आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे प्रकाश के प्रकीर्णन के बारे में, यानी स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या होता है, और इससे रिलेटेड जो दैनिक जीवन में हम कुछ घटनाएं देखते हैं उसके बारे में हम समझाएंगे आपको। तो देखिए, सबसे पहले आज के क्लास में हम आपको बताएंगे कि प्रकाश का प्रकीर्णन है क्या, फिर आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई पड़ता है, फिर अंतरिक्ष यात्रियों को आकाश काला रंग का क्यों दिखाई पड़ता है, और फिर सूर्य का जो रंग होता है वो दिन में समय के साथ साथ क्यों बदलता रहता है, दोपहर में सफ़ेद रंग का, सूर्योदय और सूर्यास्त में लाल रंग का दिखाई पड़ता है, ऐसा क्यों होता है। इन सारे चीज़ को आज के वीडियो में हम आपको समझाने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि भाई प्रकाश का प्रकीर्णन क्या होता है। तो यहाँ पे बताया गया है कि सूर्य से आती हुई प्रकाश के कुछ भाग को, यानी जब सूर्य से प्रकाश की किरणें आती है, जैसे मान लीजिए कि ये सूर्य है और यहाँ से प्रकाश की किरणें जो है आ रही है, तो सूर्य से आती हुई प्रकाश की किरणें जब पृथ्वी तक पहुँचती है तो पृथ्वी तक पहुँचने से पहले प्रकाश के कुछ भाग को वायुमंडल में जब प्रकाश की किरण आती है ना, तो वायुमंडल में बहुत सारे गैस के कण हैं, वायुमंडल में धूल कण है, वायुमंडल में जलवाष्प के कण है। तो ऐसे सभी सूक्ष्म कणों के द्वारा, मतलब ये छोटे-छोटे जो कण हैं, इन कणों के द्वारा प्रकाश के कुछ भाग को ऑब्जॉर्ब कर लिया जाता है, प्रकाश के कुछ भाग को सोख लिया जाता है और प्रकाश के शेष भाग को वायुमंडल में चारों ओर फैला दिया जाता है, चारों ओर वितरित कर दिया जाता है। इसी प्रक्रिया को प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। तो यहाँ पे बताया है कि सूर्य से आती हुई प्रकाश के कुछ भाग को वायुमंडल के सूक्ष्म कणों द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है और शेष भाग को वायुमंडल में चारों ओर वितरित कर दिया जाता है, फैला दिया जाता है। इसी प्रक्रिया को प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। काफी आसान है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद हम आपको बता दें कि आकाश का जो रंग होता है यह नीला कलर का क्यों दिखाई पड़ता है, ये समझना है। आकाश का रंग नीला क्यों होता है? तो देखिए यहाँ पे समझना है कि सूर्य से प्रकाश की किरणें जब आती है, सूर्य से प्रकाश की किरणें जब पृथ्वी पर आती है तो इसमें बहुत सारे रंग होते हैं, लेकिन इन सारे रंगों में नीला रंग जो होता है, आप समझिए सूर्य से जब प्रकाश का किरण आएगा पृथ्वी पे तो सबसे पहले पृथ्वी तक पहुंचने से पहले ये वायुमंडल में प्रवेश करेगा और वायुमंडल में बहुत सारे सूक्ष्म कण हैं, वायुमंडल में छोटे-छोटे बहुत सारे कण हैं और इन सूक्ष्म कणों के द्वारा प्रकाश के किरण को प्रकीर्णित करने का काम किया जाएगा। प्रकाश की किरण जो है इन सूक्ष्म कणों से टकरा कर और पृथ्वी पे चारों ओर फैल जाता है। तो आपको बता दें कि सूर्य के प्रकाश जब पृथ्वी तक पहुंचती है तो वायुमंडल के सूक्ष्म कण जब उसका प्रकीर्णन करते हैं, जब उसको चारों ओर फैलाते हैं, तो उसमें नीले रंग का प्रकीर्णन सबसे ज्यादा होता है। नीला रंग जो है सबसे ज्यादा वायुमंडल में चारों ओर अधिक मात्रा में फैल जाता है, जिसके चलते हम लोग ऊपर देखते हैं तो चूंकि नीला रंग का प्रकीर्णन ज्यादा हुआ रहता है, जिसके चलते ऊपर हम लोग देखते हैं तो हमें मेनली नीला कलर ही दिखाई देता है, इसलिए आकाश हमें नीला रंग का दिखाई पड़ता है। बात समझ में आया? अब आइए आपको हम बताते हैं कि अंतरिक्ष यात्रियों को, यानी चंद्रमा पर, मून पर जो यात्री गए हैं, उनको आकाश काला क्यों दिखाई पड़ता है, उनको नीला काहे नहीं दिखाई पड़ता? तो देखिए इसका कारण यह है कि जब आप चले जाइएगा अंतरिक्ष पर, इसका मतलब आप जब चले जाइएगा चंद्रमा पर, यानी अंतरिक्ष चंद्रमा को ही कहा जाता है, मून पर जब आप चले जाइएगा तो आपको पता है चंद्रमा पर वायुमंडल है ही नहीं है, यानी चंद्रमा पर वायुमंडल अनुपस्थित है, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं पाया जाता है। इसलिए प्रकाश की किरणें जब चंद्रमा पे अंतरिक्ष यात्री पहुंचे होते हैं और वहां से जब वो आसमान को देखते हैं, वहां पहुंचकर जब आकाश को देखते हैं तो सूर्य से आती हुई प्रकाश की किरणें जब चंद्रमा पर आती है तो चूंकि वहां वायुमंडल अनुपस्थित है, वायुमंडल पाया ही नहीं जाता, जिसके कारण प्रकाश के किरण का प्रकीर्णन भी नहीं होता, यानी वहां पे अंतरिक्ष पर प्रकाश का प्रकीर्णन, प्रकाश का प्रकीर्णन जो है वहां पे नहीं होता। जैसे यहाँ पृथ्वी पे जब प्रकाश की किरण पहुंचती है तो वायुमंडल में आ, प्रकाश का प्रकीर्णन होता है, जिसमें नीला रंग का सबसे ज्यादा प्रकीर्णन हो जाता है, इसीलिए आकाश नीला दिखाई पड़ता है। लेकिन भाई चंद्रमा पर तो वायुमंडल है ही नहीं, वहां पे वायुमंडल में जो पाए जाने वाले सूक्ष्म कण है वो है ही नहीं, तो फिर कि, फिर कैसे प्रकाश के अलग अलग कलर जो है, प्रकाश के अलग अलग वर्ण जो है वहाँ पे चारों ओर फैलेगा ही नहीं, प्रकाश के किरण का प्रकीर्णन वहाँ पे होता ही नहीं है, जिसके चलते कोई भी प्रकाश का कलर वहां से आपको चारों ओर दिखाई नहीं देगा, क्योंकि वो फैलेगा ही नहीं प्रकाश का किरण। यही रीजन है कि अंतरिक्ष यात्री जब ऊपर की ओर देखते हैं ना तो प्रकाश का कोनो कलर फैला ही नहीं है वहां वायुमंडल नहीं होने के कारण, जिसके कारण आकाश में कोई भी कलर दिखाई नहीं देता है और आकाश काला काला डार्क कलर का दिखाई देता है। तो यही रीजन है कि अंतरिक्ष यात्रियों का आकाश काला रंग का दिखाई पड़ता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद हम बात करेंगे सूर्य के रंग का कि भाई सूर्य का रंग कैसा होता है। तो देखिए सूर्य के रंग का दिन में बदलते हुए समय के अनुसार, जैसे जैसे समय बदलेगा, बदलते हुए समय के अनुसार सूर्य के, सूर्य का जो कलर होता है, जो हम सूर्य को जब हम देखते हैं तो सूर्य का कलर चेंज हो जाता है। जैसे जब हम दोपहर में सूर्य को देखेंगे तो दोपहर में सूर्य जो है श्वेत रंग का दिखाई देता है, सफेद रंग का, व्हाइट कलर का। लेकिन सूर्योदय के समय जब आप देखेंगे ना सूर्य को, यानी जब सूर्य का उदय होता है, जब सूर्य उगता है, उस समय देखेंगे ना, अच्छा है सूर्यास्त के समय जब देखेंगे ना, मतलब जब सूर्य का अस्त होता है, सूर्य जब डूबता है, तो इस समय देखेंगे ना तो ये जो सूर्य है ना, ये लाल कलर का दिखाई देता है। काहे काहे ऐसा होता है, ये समझिए। जैसे मान लीजिए कि ये अर्थ है, ये पृथ्वी है, और जानते हैं क्या होता है कि जैसे ये सूर्य है और यहाँ से प्रकाश की किरण निकाल रहा है, तो दोपहर के समय, अब देखिए दोपहर के समय होता क्या है कि सूर्य जो होता है ना, यहाँ ध्यान से समझिएगा, हम आपको अच्छा से इसको समझाने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लीजिए कि अर्थ है, तो दोपहर के समय ये जो सूर्य होता है यह पृथ्वी के बिल्कुल लंबवत होता है, यानी दोपहर के समय सूर्य की स्थिति जो है पृथ्वी के एकदम वर्टिकल होता है, यानी अर्थ से एकदम लंबवत होता है सूर्य की स्थिति, जिसके कारण चूंकि सूर्य की स्थिति एकदम लंबवत होता है दोपहर के समय, इसलिए सूर्य और पृथ्वी के बीच की जो दूरी होती है ये दोपहर के समय कम होती है, और बीच की दूरी कम होने के कारण सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने के लिए वायुमंडल के बहुत कम कणों से होकर गुजरना पड़ता है। समझिए फिर से ध्यान से, हम आपको क्या बताएं कि दोपहर के समय ये जो सूर्य है ये पृथ्वी से काफ़ी नज़दीक होता है, क्योंकि एकदम लंबवत पड़ता है। दोपहर के समय सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पे बिल्कुल लंबवत पड़ता है, यानी सूर्य जो होता है पृथ्वी से काफ़ी नज़दीक, काफ़ी कम दूरी पर होता है दोपहर के समय, जिसके कारण सूर्य के प्रकाश को दोपहर के समय पृथ्वी तक पहुंचने के लिए कम डिस्टेंस कवर करना पड़ता है, कम दूरी तय करना पड़ता है, जिसके कारण प्रकाश के किरण का प्रकीर्णन बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता, प्रकाश के किरण का प्रकीर्णन बहुत कम ही होता है। और यही रीजन है कि दोपहर के समय सूर्य जो है हमें अपने वास्तविक कलर में, यानी अपने उसका सूर्य का जो रियल में कलर होता है उस कलर में, यानी सफ़ेद रंग का दिखाई पड़ता है। लेकिन वहीं सूर्योदय के समय देखेंगे, जैसे मान लीजिए कि इधर पूरब दिशा में सूर्योदय हो रहा है, ठीक है, इधर सूर्यास्त होगा, तो सूर्योदय या सूर्यास्त के समय जो है सूर्य जो है, सूर्य की दूरी जो होता है वह पृथ्वी से बढ़ जाता है, पृथ्वी से सूर्य की दूरी जो है वो क्या हो जाता है, काफ़ी अधिक हो जाता है, क्योंकि ये सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पे क्षैतिज पड़ता है, हॉरिजॉन्टल पड़ता है सूर्योदय या सूर्यास्त के समय। तो इस समय क्या होता है कि आ, मतलब डिस्टेंस जो होता है सूर्य से पृथ्वी के बीच का, वो दूरी बढ़ जाता है, इसलिए सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने के लिए अधिक दूरी तय करना पड़ता है, काफी अधिक दूरी तय करना पड़ता है। और अधिक दूरी तय करने के कारण सूर्य के प्रकाश में जो नीला कलर होता है, नीला कलर, चूंकि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय बहुत ज़्यादा दूरी उसको तय करना होता है, इसलिए सूर्य के प्रकाश में जो नीला कलर होता है वो पहले ही प्रकीर्णित हो जाता है, वायुमंडल में पहले ही उसका प्रकीर्णन हो जाता है। और पृथ्वी पे जो शेष कलर पहुंचता है ना, उस शेष कलर में लाल कलर ही सबसे प्रमुख होता है, इसलिए सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य जो होता है हमें लाल कलर का दिखाई पड़ता है। तो इस प्रकार आपको हम समझाएं कि सूर्य का कलर दिन के बदलते समय के अनुसार किस प्रकार अलग-अलग कलर में दिखाई पड़ता है। तो इस वीडियो में हम इतना ही रहने देंगे। इस वीडियो में हम आपको समझाएं प्रकाश का प्रकीर्णन क्या होता है, आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई पड़ता है, अंतरिक्ष यात्रियों को यह काला क्यों प्रतीत होता है, और सूर्य के रंग दिन में समय के बदलते अनुसार वो कैसे अपने कलर को चेंज करता है और ऐसा क्यों होता है, आपको समझाएं। तो इस वीडियो में हम इतना ही रहने देंगे। और ये चैप्टर का जो, ये चैप्टर जो तीसरा हम लोग पढ़ रहे थे क्लास टेन के फिजिक्स का, ये कंप्लीट हो गया। और अगले वीडियो में इस चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होगा उसका हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, इसके सारे ऑब्जेक्टिव्स को बनाएंगे जो एग्जाम के पर्पज से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा।